Hello friends, welcome back to my channel दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो आप जो है आपके Windows PC में Windows Laptop में Google Play Games बीटा में आप Sign In कैसे कर सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ दोस्तो बहुत सिंपल स्टप है आप इसे स्टप को फाल्यो कीजिए तो सबसे कुले दोस्तो आपको Windows के Start मेनू पर किलिक करना है फिर आपको यहाँ पर All Apps के उपर किलिक करना है और आपको यहाँ पर Find Out करना है Google Play Games तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Google Play Games यहाँ पर आपको शो हो रहा है तो आप इसको किलिक करकर Open कीजिए उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर Sign In with Google को Option है आप इस पर किलिक कीजिए फिर आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का Interface शो हो जाएगा तो उसके बाद आपको यहाँ पर आपकी Gmail से आपको Login करना है उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर इस टेक्स्ट को आपको जो है Copy कर देना है यहाँ पर से इसली Copy करने बाद आप Google Chrome को Open कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर Google Chrome के search बारे में यह text को जो है आपको paste कर देना है फिर आपको जो है यहाँ पर interface कर देना है उसके बाद आप यहाँ पर Gmail को select कीजे फिर आपको यहाँ पर password type करकर Gmail से login करना है फिर आप यहाँ पर sign in पर click कीजे थोड़ा सा wait कीजे process complete होने तक उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं you are sign in you can safely close this window तो मैं यहाँ पर इसको close कर लेता हूँ ओके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर Google Play Games में मेरी Gmail ID login हो गई है उसके बाद आपको यहाँ पर click करना है फिर आपको यहाँ पर accept करना है यहाँ पर term and condition है इसको आपको accept कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर finish के ओपर click कर देना है तो दोस्तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आप Google Play Games में जो है sign in कर सकते हैं तरीक से दोस्तों बहुत सिंपल है आप जो है इसली गूगल प्ले गेम्स में जो है आपकी जीमेल से लॉग इन कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आप यहां पर से कोई भी गेम्स को जो है डाउनलोड कर सकते हैं बहुत सिंपल है आप यहां पर सर्च पर किलिक करकर गेम्स को सब्सक्राइब कीजिए